हरे कृष्णा, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको शरद पूर्णिमा की बहुत ही सरल पूजा विधि बताने वाले हैं। साथ ही बताएंगे कि 2024 में लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और चंद्रमा को जल कैसे देना है, जो जल हम तैयार करेंगे उसमें क्या-क्या होना चाहिए और कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिन्हें कि अगर हम शरद पूर्णिमा के दिन करते हैं तो हमारे जीवन में आ रही कई तरह की दिक्कत परेशानियों का अंत हो जाता है। और विसर्जन हमें कब और कैसे करना है और पूर्णिमा के दिन दान क्या करना है, किस समय पर करना है, सारी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मिलने वाली है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर से करना। अच्छा, सबसे पहले हम आपको बता दें 2024 में 16 तारीख की रात्रि के समय ही हमें लक्ष्मी पूजन करना है, ठीक है। तो आप संध्या के समय स्नान आदि से निवृत्त होके शुद्ध वस्त्र धारण करें और घर की उत्तर या पूर्व दिशा में एक चौकी लगाएं, लाल रंग का कपड़ा बिछाएं चौकी पे और उसके बाद एक कलश की स्थापना करें। कलश में हमें शुद्ध जल, गंगा जल डाल के उसमें हल्दी, सिक्का, सुपारी, रोली, कुमकुम, थोड़े से अक्षत डालें, एक गुलाब का फूल डाल दें और इत्र डाल दें, थोड़ा सा लौंग इलायची आप डाल सकते हैं। इस तरह से कलश तैयार कर लें। कलश पे आप स्वास्तिक बना लें, उसके कंठ पे मौली बांध लें और आम के या अशोक के पत्ते लगा के नीचे चावलों की ढेरी करें या फिर अष्टदल कमल बना के और आपको कलश की स्थापना करनी है। अच्छा, तो कलश के ऊपर आप जटा वाला पानी वाला नारियल रख सकते हैं या फिर दीप कलश की स्थापना कर सकते हैं मेरी तरह से। अच्छा, पूर्णिमा तिथि में क्योंकि माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है तो माता लक्ष्मी के साथ विष्णु भगवान और गणेश जी का पूजन जरूर से करना चाहिए। तो अगर आपके पास फ़ोटो है तो गंगा जल छिड़क के उन्हें शुद्ध कर लें और मूर्ति है तो आप पंचामृत या फिर कच्चे दूध से अभिषेक जरूर करें। श्री यंत्र हैं तो उनका भी आप अभिषेक जरूर करें। तो कहते हैं साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा में से एक मानी जाती है शरद पूर्णिमा और कहते हैं इस दिन माता लक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में होती हैं। तो मान्यता ऐसी है कि आज ही के दिन माता लक्ष्मी समुद्र मंथन से प्रकट हुई थी और आज ही के दिन पूर्णिमा की रोशनी में माता लक्ष्मी पृथ्वी पर भ्रमण कर रही होती हैं और देखती हैं कि जिन भी भक्तों के घर रात्रि के समय माता की पूजा आराधना की जा रही होती है, माता उनसे बेहद प्रसन्न होती हैं और प्रसन्न मुद्रा में ही अपने भक्तों को आशीर्वाद देती हैं, जिससे कि उनके भक्तों को कभी भी दरिद्रता का सामना नहीं करना पड़ता है। तो 16 तारीख की रात को आठ बजकर के चालीस मिनट से पूर्णिमा तिथि शुरू हो रही है, ठीक है। इसी समय पे आप घर के मंदिर में या फिर अलग से चौकी लगा के अप माता की पूजा की तैयारी करें। दीप कलश या फिर अखंड ज्योत की स्थापना आज के दिन आप ज़रूर करें और सभी भगवान को आप स्नान कराएं, उनका सुंदर सा श्रृंगार करें, भोग इत्यादि ज़रूर बना लें।
तो शरद पूर्णिमा का जो मुख्य मुहूर्त है वो है 16 तारीख की रात में ग्यारह बज कर के बत्तीस मिनट से लेके बारह बज कर के तैंतीस मिनट तक। इस बीच में आप माता महालक्ष्मी के निमित्त आप हवन कर सकते हैं, आप उनके मंत्रों का जाप कर सकते हैं, ठीक है। लक्ष्मी जी की आराधना अगर आप इस समय पे करेंगे तो आपको विशेष फल की प्राप्ति होगी, क्योंकि शरद पूर्णिमा की रात्रि सोने की रात नहीं होती है, ठीक है। इसीलिए इस पूर्णिमा को कोजागरी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि माता लक्ष्मी घर घर जाके ये देखती हैं कि कौन-कौन जाग रहा है। तो सभी भगवान को हमने चंदन से, रोली से तिलक किया, अक्षत चढ़ाए, गणेश भगवान जी को दूर्वा चढ़ाई, विष्णु भगवान जी को तुलसी पत्र अर्पित किया है। उसके बाद हम भोग लगाएंगे। तो आज के दिन चावल की बनी हुई खीर आप ज़रूर बनाएं, इसी का भोग माता लक्ष्मी जी को लगेगा। और, और इसके अलावा आप मिश्री का, बताशे का या सफ़ेद दूध से बनी मिठाई का, फल, मेवा इत्यादि का भोग लगा सकते हैं। और भोग प्रसाद के साथ एक पात्र में जल भर के आप ज़रूर से रखें। अच्छा, आज के दिन आपको माता महालक्ष्मी के मंत्रों का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करना है, ठीक है। जाप करने के लिए आप स्फटिक की या फिर कमल गट्टे की माला ले सकते हैं। अच्छा, इसके साथ ही कुछ दक्षिणा ज़रूर चढ़ाएं। दक्षिणा चढ़ाने से अगर पूजा में कोई कमी रह जाती है तो वो पूर्ण हो जाती है। इसके बाद आप हवन ज़रूर करें। हवन के बाद आपको करनी है आरती। तो आरती आप घी के दीपक से या फिर कपूर आरती आप आज के दिन हो सके तो ज़रूर करें। तो क्योंकि 16 तारीख की रात में आठ बजकर के चालीस मिनट से पूर्णिमा तिथि शुरू हो जाएगी, इस समय चंद्रमा अपनी 16 कलाओं से युक्त होंगे और इसी समय पृथ्वी पर अमृत वर्षा हो रही होगी। तो आप इस समय चावल की दूध की बनी खीर बना के चंद्रमा की रोशनी में ज़रूर रखें। तो या तो आप चांदी का पात्र ले लें, उसमें भर के खीर रखें, और नहीं तो जिस भी पात्र में आप खीर रख रहे हैं उसमें चांदी का कोई सिक्का या अंगूठी आप ज़रूर से डाल दें। तो फ्रेंड्स, हम जब भी चावल और दूध से बनी चीज़ों का भोग लगाते हैं या चांदी की बात करते हैं तो इससे हमारा चंद्र ग्रह और शुक्र ग्रह दोनों ही बहुत मजबूत हो जाते हैं, जिससे हमें धन वैभव यश की प्राप्ति होती है। तो अब देखिए, हम यहाँ पे चंद्रमा के लिए जल तैयार कर रहे हैं। तो जल में हमने कच्चा दूध डाला है, थोड़े से हम अक्षत डाल रहे हैं, साथ ही में थोड़ा सा सफ़ेद या फिर पीले रंग का चंदन आपको ज़रूर मिलाना है। और जल में थोड़ा सा कुछ मीठा ज़रूर मिला लें। तो हमने यहाँ पे थोड़ी सी खीर ली है, देखिए आप यहाँ पे चीनी, मिश्री या फिर थोड़ा सा आप बताशा भी डाल सकते हैं। और सफ़ेद रंग के पुष्प मिल जाएं तो बहुत अच्छा, नहीं तो गुलाब की पंखुड़ी या पीले रंग के पुष्प भी आप जल में डाल सकते हैं।
इसके बाद देखिए, अगर आपकी घर की छत से चंद्रमा दिखते हैं तो आप उन्हें डायरेक्ट जल चढ़ाएं, ठीक है। और अगर नहीं दिखाई देते हैं तो फिर आप किसी पात्र में चंद्रमा की आकृति बना लें चंदन से और उन्हें तिलक करें और अक्षत चढ़ाएं। उसके बाद आप इस जल को चंद्रमा का ध्यान करते हुए ओम चंद्र देवताय नमः, ओम सोमाय नमः, इस तरह से जल अर्पित करें। बाद में इस जल को आप किसी भी गमले क्यारी में डाल सकते हैं। तो अगर आप व्रत नहीं भी करते हैं पूर्णिमा का तो भी आज के दिन आप शुद्ध सात्विक रहें, ठीक है। प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा का सेवन ना करें। लक्ष्मी पूजा और चंद्र देवता को अर्घ आप जरूर दें। इसके बाद पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना मांग लें और आज के दिन रात्रि के समय चंद्रमा की रोशनी में थोड़ा गंगा जल आप घर की छत पे ज़रूर रखें और बाद में इस जल को आप अपने घर में छिड़कें। इससे आपके घर की नेगेटिविटी दूर होगी। और इसी गंगा जल को अगर आप शिवलिंग पर ले जाके अगले दिन अर्पित करते हैं, इससे कहते हैं शिव जी बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होते हैं और आपकी समस्त दुख परेशानियों का अंत होता है। अच्छा, पूर्णिमा के दिन आप तुलसी पूजा और पीपल पूजा ज़रूर करें। पीपल में भी आप सुबह में जल चढ़ाएं और संध्या के समय वहाँ पे देसी घी का एक दिया ज़रूर जला के आएँ। अच्छा, अब बात करते हैं दान की। तो देखिए, सत्रह तारीख को स्नान दान की पूर्णिमा है, तो जो भी आप दान निकालेंगे पूर्णिमा तिथि का वो। अच्छा, पूर्णिमा के दिन सफ़ेद चीज़ों का दान किया जाता है, जैसे कि चीनी, चावल, दूध, दही, इस तरह से। और आप जो भी दान करेंगे वो सूर्य अस्त से पहले ही आपको कर देना है। सूर्य अस्त के बाद किया गया दान आपको कर्जदार बनाता है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें। और ध्यान रखें कि चौकी हमें अगले दिन ही हटानी है, ठीक है। और चौकी का कोई भी सामान आपको घर से बाहर किसी को दान नहीं करना है। जैसे आपने जो भी दक्षिणा चढ़ाई है उससे आप अपनी पूजा का, मंदिर का कोई भी सामान ला सकते हैं। जो भी फूल पत्ती आपने चढ़ाए हैं वो किसी गमले में डाल दें, जल आप गमले में डाल दें, प्रसाद घर के सभी लोगों को वितरण कर दें। चावल हैं वो आप पक्षियों को डाल दें और थोड़े से चावल आप अपने घर में जो आपके किचन में चावलों का डब्बा है उसमें आप मिक्स ज़रूर करें। लक्ष्मी पूजा की कोई भी सामग्री हमें घर से बाहर किसी को नहीं देनी होती है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और शरद पूर्णिमा के दिन आप अपने लॉकर या तिजोरी की अच्छे से साफ़ सफाई करें, धूप दीप दिखाएं, इत्र छिड़कें, वहाँ पे स्वास्तिक बना सकते हैं, ठीक है। और आपके जो भी सोने चांदी के गहने हैं, धन है आपके पास, उनकी पूजा करके आप वापस से उन्हें लॉकर में रखें। तो शरद पूर्णिमा पर इस तरह से लक्ष्मी नारायण भगवान का पूजन करने से आपके घर में सदैव स्थायी लक्ष्मी का वास होता है। तो फ्रेंड्स, यही था आज का वीडियो। उम्मीद करते हैं आज की दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।